खरगोन जिले की गोगावा नगर के आसपास ग्रामिन शेत्रों में तुफानी हवाओं के साथ हुई तेज वर्षा से जन जीवन प्रभावित हुआ महीं ग्राम सहा पुरावा आजीब बाबा बेड़ी पर अनेक मकान छतिग्रस्त हुए हनुमान चोक इस्थित नीम का पेड़ गिरने से सदाश्यू गुपता का मकान छतिग्रस्त हुआ जबकि मकान के पास इस्थित नीम की बड़ी टेहनियों को काटे जाने को लेकर पूर्वो में ग्राम पंचयत गुगाओं को लिखित आदेश देकर अउगद भी कराया गया था इसी प्रकार नगर से सटे हाफिज बाबा बेड़ी पर अनेक मकान छतिग्रस्त हुए हैं जिसमें इद्रिश पिता मंजूर शाह निवासी ग्रेट के पिछे शाहपूरा हाफिज बाबा बेड़ी का कच्चया मकान पूरी तरह से धराशाई हो चुका है इद्रिश शाह ने बताये कि उसके यहां आने वाली 21 तारिक को बच्ची का विवा था परंतु इस तुफानी अहवाओं और टेज वर्षा में मकान पूरी तरह से जमीर दोश हो गया वहीं मिली जानकारी अनुसार लोकेंद्र पिता, आनन्द राम, उपाद्याई अपने खेत में लगे गेहू की सिचाई कर रहा था आंदी के कारण अचानक बिजली का पोल खेत में गिरने एवं उसमें लगे तार से लोकेंद्र को बिजली का करेंट लग गया जिसको गोगावा अस्पताल लाया गया जहां डाक्टरों ने उसको मरत गुर्शित कर दिया तेज हवा और भारी वर्शा से नगर के विविन शेत्रों में कई मकान छतिग्रस्त हुए और मारगो पर पेड़ गिरे जिसके कारण रहागिरों को आवा जाही में परेशानियों का सामना करना पड़ा गोगावा से इकबाल हकिम की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें